Welcome friends, सुस्वागतम दोस्तों। जैसा कि आपको पता है कि वीडियो का दूसरा पार्ट है। पहले पार्ट में हमने जाना था कि बीमारी के अनुसार कौन कौन सी एंटीबायोटिक दवाइयाँ मरीज को दी जाती है जिससे कि जल्दी ही उसको बीमारी से निजात मिल सके। आज हम जानेंगे बीमारी के लक्षणों के आधार पर उन्हें कौन कौन सी पेन किलर दवाइयाँ दी जानी चाहिए और पेन किलर दवाइयाँ देते समय आपको क्या विशेष बातों का ध्यान रखना है जिससे कि मरीज को बेहतरीन रिजल्ट मिले। और अगर आपने इस वीडियो के पहले पार्ट को नहीं देखा जिसमें हमने एंटीबायोटिक दवाओं के बारे में जाना था तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहाँ पे क्लिक करके उसके वीडियो देख सकते हैं। साथ ही इस वीडियो के एंड में एंड स्क्रीन पे आपको उसकी पिक्चर मिल जाएगी, वहाँ पे भी क्लिक करके उस वीडियो को आप देख पाएंगे। तो बिना समय गंवाए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं हूं आपका होस्ट मोहित दाधीच, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel LEARN ABOUT MEDICINE। चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। किसी भी मरीज को पेन किलर दवा देने से पहले हमें तीन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना होता है। उसमें पहली बात है कि क्या मरीज को पहले से पेट में दर्द, पेट में जलन तथा पेट में गैस बनने की समस्या तो नहीं है। दूसरी बात, क्या मरीज को लीवर संबंधी बीमारी है या कोई महिला जो प्रेगनेंसी कंसीव कर चुकी है। और तीसरी बात, क्या किसी मरीज को पहले से किसी पेन किलर मेडिसिन की एलर्जी हुई है, अगर हुई है तो कौन सी मेडिसिन हुई है। अगर ये तीनों ही तरह की बातें आपको पता होगी तो मरीज को सही पेन किलर दवा देकर उसे अच्छा रिजल्ट दे पाएंगे। पेन किलर दवाओं की बहुत ही बड़ी रेंज अवेलेबल है। इसका चुनाव दवा देने वाले तथा मरीज इन दोनों पे ही डिपेंड करता है। कई बार तो डाइक्लोफिनेक 50 मिलीग्राम की टेबलेट अगर दी जाए तो भी मरीज उसमें रिस्पॉन्ड कर जाता है, उसका दर्द ठीक हो जाता है। और कई बार अगर पायरोक्सिकाम टेबलेट भी दी जाए तो मरीज में ज़्यादा अच्छा असर नहीं होता। तो मरीज पर डिपेंड करता है कौन सी दवा देनी चाहिए। अगर एक पेन किलर दवा दी गई है उसे ज़्यादा असर नहीं किया तो कोई अन्य पेन किलर भी ट्राई की जाती है। अचानक तथा तेज़ होने वाले दर्द में जो सामान्य मरीज को दवाइयाँ दी जाती है उसको हम पहले जान लेते हैं। उसमें जो कॉमनली दवाइयाँ दी जाती है वह दवाइयाँ हैं N S A I D group की दवाइयाँ, जिसे हम non steroidal anti inflammatory drugs कहते हैं। उसमें nimesulide tablet, diclofenac tablet, aceclofenac tablet, ibuprofen tablet यह प्रमुख है। और अगर इंजेक्शन में देना चाहते हैं तो diclofenac injection, piroxicam injection, ketoprofen injection यह दिए जाते हैं। यह एक्यूट पेन के लिए। और अगर किसी को क्रोनिक पेन मतलब पुराना दर्द है जिसे 2-3 महीने से दर्द चला आ रहा है तो उसमें जो दवाएं दी जाती है वे सभी टेबलेट स्लो रिलीज फॉर्म में दी जाएगी। जैसे कि डाइक्लोफिनेक एसआर टेबलेट, जिसको आप वोवरान एसआर से नाम नाम से जानते हैं, और डाइक्लोफिनेक प्रोलोंग रिलीज फॉर्म में भी हो सकती है। इसके अलावा पायरोक्सिकाम टेबलेट, निमेसुलाइड यह भी प्रोलोंग रिलीज में दी जाती है, आइबुप्रोफेन टेबलेट, यह सभी प्रोलोंग रिलीज धीरे धीरे रिलीज करने वाली दवाइयाँ दी जाती है। इनसे अगर फ़ायदा नहीं होता है तो फिर naproxen tablet, flurbiprofen tablet, इंडोमेथासिन टेबलेट या मेफेनेमिक एसिड टेबलेट, यह सभी में से कोई भी एक टेबलेट दी जाती है और यह देकर क्रोनिक पेन को ठीक किया जाता है। इस तरह से एक्यूट तथा क्रोनिक पेन को सामान्य आदमी में ठीक करने के लिए दवाइयों का प्रयोग लिया जाता है। अब अगर कोई व्यक्ति है जिसको पेट से संबंधित समस्या है, उसमें गैस बन रही है, पेप्टिक अल्सर होंगे या पेट में जलन हो रही है, पेट में दर्द हो रही है, उनको कौन-कौन सी दवाइयाँ दी जानी चाहिए और क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए, उसको भी हम यहाँ पे जान लेते हैं। इन मरीजों में उन सभी पेन किलर का प्रयोग किया जाता है जो लेस गैस्ट्रिक इरिटेशन करती है, मतलब कम से कम गैस्ट्रिक इरिटेशन करे, जिसमें paracetamol tablet, tramadol tablet, ketorolac tablet, dextropropoxyphen tablet यह प्रमुख है और इसके अलावा भी इटोरिकॉक्सिब, सेलेकॉक्सिब यह दवाइयाँ दी जाती है जिससे कि गैस्ट्रिक इरिटेशन कम से कम हो। इनमें पेन किलर दवाइयाँ देते समय यह बात ध्यान रखनी है कि उनमें दो N S A I D class की दवाइयाँ एक साथ में नहीं दे, वो गैस्ट्रिक इरिटेशन कर सकती है। एन एस ए I D जो क्लास की दवाइयाँ हैं, नॉन स्टेरॉइडल एंटी इंफ्लेमेटरी दवाइयाँ, उसके साथ में किसी प्रकार का स्टेरॉइड नहीं दे। एन एस ए I D दवाइयों को यहाँ पर लिस्टेड आप देख रहे हैं, स्टेरॉइड भी आप लिस्टेड देख रहे हैं, इनको एक साथ में नहीं देना है। साथ ही इस मरीज को जब भी दवा दी जाती है उन्हें सिर्फ और सिर्फ खाने के बाद में ही दवाइयाँ दी जाती है। पेन किलर दवाओं के साथ में उन्हें एंटासिड प्रिपरेशन, रेनिटिडिन टेबलेट या ओमेप्राजोल टेबलेट, इनमें से कोई भी एक दी जाती है जिससे कि गैस्ट्रिक इरिटेशन को कम से कम किया जा सके। अगर इन मरीजों में जिन दवाओं के बारे में हमने बात की है वह देने पर ज़्यादा फायदा नहीं होता है तो लो डोज में N S I D class की दवाइयाँ दी जाती है और साथ में जो नॉन इरिटेंट पेन किलर दवाइयाँ हैं वह भी दी जाती है, जिसमें paracetamol तथा ट्रामाडोल यह अल्ट्रासेट ब्रांड से अवेलेबल है, यह दवाएं और इस तरह से जो अलग अलग कॉम्बिनेशन इसको आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यह सभी दवाइयाँ भी उन मरीजों को दी जा सकती है जिसमें गे-, पेट में गैस बनने की समस्या रहती है। और इनमें दर्द निवारक के रूप में देने के लिए सबसे सेफ जो दवा है वह है टॉपिकल ऑइंटमेंट या टॉपिकल क्रीम। दर्द की कोई क्रीम हो जैसे डाइक्लोफेनेक क्रीम हो या जेल हो या कोई एसिक्लोफेनेक जेल क्रीम हो, वह दे दे तो आ, किसी प्रकार का इरिटेशन नहीं होगा, दर्द भी जल्दी ठीक हो जाएगा। अब तीसरे प्रकार के मरीज है जिसको लीवर की डिजीज़ होती है या कोई महिला जिसको प्रेगनेंसी होती है, इनमें कौन सी एंटीबायोटिक दवाएं दी जाती है? तो प्रेगनेंसी में तो जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, पहले तीन महीने में किसी प्रकार की एंटी दवाइयाँ पेन किलर रूप में नहीं दी जाती। अगर ज़्यादा पेन होता तो paracetamol tablet की लो डोज दी जा सकती है। ऐसे के ऐसे ही जो लीवर डिजीज़ के पेशेंट है उसमें भी लो डोज में paracetamol या एस्पिरिन दवा दी जा सकती है। इनसे ही मरीज के दर्द को ठीक किया जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने सभी प्रकार की पेन किलर दवाओं के बारे में जाना जिसे मरीज को दिया जाता है। यह वीडियो का सेकंड पार्ट था। अब अगला जो वीडियो आएगा वो वीडियो का थर्ड पार्ट होगा, जिसमें हम जानेंगे एंटीबायोटिक दवाइयाँ जिसको हमने पहले पार्ट में जाने थी और ये दूसरे पार्ट में पेन किलर दवाइयाँ, इन दोनों की एडल्ट में क्या डोज दी जाती है। उस वीडियो को आप देखना बिल्कुल नहीं भूले, क्योंकि बीमारी में सही दवा देना ही ठीक नहीं रहता, उसकी कितनी डोज देनी वह भी जानकारी होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। तो वीडियो को यहीं खत्म करता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और मस्त रहें।